दोस्तों ATFE Tech में आप लोग का स्वाग आता हैं दोस्तों आभी मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूं आप लोग Redmi 8A का developer option को कैसे on करें और इसमें MI icon को add कैसे करें तर चलिए दोस्तों मैं आप लोगों को दिखाता हूं मुबाइल का screen पर आप लोग video को देखते रहें दोस्तों मैं मुबाइल के screen पर आ गया हूं यहां पर मैं सेटिंग का उपर क्लिक करता हूं क्लिक करने का बाद यहां पर उपर में देखिए यहां पर फोन जो है उसका उपर क्लिक करना है यहां पर क्लिक करने का बाद दोस्तों यहां पर देखिए device model Redmi 8A dual और इसका जो Android version है 10th है और इसका जो MIUI version है वो 11.0.1 है तो दोस्तों इसका developer option enable करने के लिए आप लोगों को यहाँ पर MIUI version जो है इसका उपर click कर देना है यहाँ पर देखिए you are now developer आपका developer जो है वो enable हो गया है अभी यहां से back जाना है दोस्तों यहाँ पे थूरा निचे scroll करना है स्क्रूल करने के बाद यहाँ पे देखिए you additional settings जो है इसका उपर click करना है click करने के बाद यहाँ पे दोस्तों निचे देखिए developer option जो है वो enable होके यहाँ पे आ गया है अभी इसका उपर में क्लिक करता हूं क्लिक करने का बाद यहां पर देखिए उपर में developer option वो इनेबल है अगर दोस्तों आप लोग इसका बूटलूडा अनलग करना चाहाते हैं बूटलूडा अनलग करके MI icon को add करना चाहाते हैं तो आप लोग को यह 3 setup जरूर करना है आप लो देखिए ओई यह अनलोकिंग जो है इसको भी इनेबल कर देना है उसका बात दोस्तों यहां बे देखिए MI अनलोकिंग श्टैटा जो है इसका उपर क्लिक करना है इसका उपर आप लोग जब क्लिक करेंगे यहां पे कुछ समय लगता है आपका यहां पर देखिए दोस्तों आप लोग अगर MI account से login नहीं है तो आप लोग add account and device पर जब click करेंगे आपको MI account login करने के लिए बोलेगा आप लोग यहां पर new account भी create करके यहां पर add कर सकते हैं यहां पर देखिए दोस्तों add account and device आप आप लोग जब यहां इसका उपर click करेंगे यहां पर कुछ चमय लगता है आपका MI account add हो जाएगा तो दोस्तों आप लोग इसी तरह से Redmi 8A का जो developer option enable करके आप लोग इसमें MI account को add कर सकते हैं